फोर्टीन नंबर ऑफ़ सॉल्यूशन ये अच्छा इस टाइप के क्वेश्चंस अच्छे हैं, हमेशा इसको कैसे सॉल्व करेंगे अपने? ग्राफ से सॉल्व। अच्छा इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का एक और तरीका कि जहाँ पे आपको ग्रेटेस्ट इंटीजर दिखे ना, उसको जगह पे आप क्या कीजिए, मोस्टली कीजिएगा फ़ंक्शन जो बनाना पड़े हमें एक्स और फ्रैक्शन एक्स का बनाना करे, वो काफी इजी होता है सॉल्यूशन फाइंड करने के लिए। ये बच्चों को भी अपने को कन्वे करना है। तो हमें पता है कि x इक्वल टू क्या होता है, greatest integer x plus fraction x, as we know. Greatest integer की जगह आप रिप्लेस करेंगे तो three fraction x minus one बराबर ग्रेटेस्ट इंटीजर की जगह x माइनस फ्रैक्शन x आ गया क्या? यहाँ बताइए क्या आ जाएगा, फोर फ्रैक्शन x बराबर x प्लस वन। तो एक तरफ मैं फ्रैक्शन x बनाऊँगा और दूसरी तरफ x plus one by four बनाऊँगा, सही। आइए बताते हैं, पहले फ्रैक्शन x बना लेते हैं ना। फ्रैक्शन x क्या होगा, जीरो से वन में वन फुलवारी बनता है, टू थ्री, नहीं निगेटिव की बात करूँ तो माइनस वन, वहाँ पे जीरो होगा, यहाँ पे, और ये जो वैल्यू है ना ये वन है, उसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या होती है, वन ही होती है, उसके वो भी होती नहीं है, वो भी होती नहीं है, सही। ये रहा माइनस, ये अपना फ्रैक्शन एक्स बन गया। अब जो दूसरा ग्राफ बनाना है हमें ना, वो क्या बनाना है, x प्लस वन बराई फोर। तो मैं कह रहा हूं कि x इक्वल टू माइनस वन पे तो ये जीरो है, ये वन कब आएगा, वन आएगा ये थ्री पे, मतलब इस पे वन पे जाके वो थ्री पे ये होगा, सही। और उसके बाद तो ये स्ट्रेट लाइन है तो वो नीचे चला जाएगा, और वन के बाद उसके बाद ऊपर चला जाएगा। तो मैं कह रहा हूं फ्रैक्शन यदि वन के ऊपर तो जा नहीं सकता, तो मतलब आगे आप कुछ भी फुलवारी बनाते रहिए वो तो उसको कट करने वाला है नहीं, सही बात। और नीचे निगेटिव आ गया तो फ्रैक्शन निगेटिव नहीं आ सकता, मतलब सॉल्यूशन कितने होंगे, one two three and four, one two, अरे इसको क्यों कहूँ, ये थ्री, सही क्या। ये लग रहा है कि ये कट कर रहा है, लेकिन इस पे थ्री पे ये क्या होता है, ओपन होता है, तो थ्री पे फ्रैक्शन एक्स जीरो हो जाता है। तो इसका आंसर कितना आया, एक दो एंड तीन। नंबर ऑफ सॉल्यूशन कितना हो गया, सी इज द, सही बात।